नमस्कार दोस्तों, मैं Anil, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Guruji study adda में। आज हम B.Ed प्रथम वर्ष सेकंड सेमेस्टर में द्वितीय प्रश्न पत्र शैक्षिक तकनीकी तथा सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी education technology and information communication technology में लघु उत्तरीय प्रश्न के बारे में अध्ययन करेंगे। चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। आपके सामने है पहला प्रश्न, शिक्षण अनुदेशन तथा अधिगम के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए। उत्तर है शिक्षण अनुदेशन और अधिगम में अंतर। शिक्षण के सही अर्थ को समझने के लिए शिक्षण, अनुदेशन तथा अधिगम अथवा सीखने में अंतर समझना परम आवश्यक है। अतः निम्नलिखित पंक्तियों में हम इन तीनों के अंतर को स्पष्ट कर रहे हैं। पहला है शिक्षण। शिक्षण के अंतर्गत शिक्षक और विद्यार्थियों के बीच पारस्परिक अंतः प्रक्रिया होती है, जिसके परिणाम स्वरूप विद्यार्थी उद्देश्यों की ओर प्रभावित होते हैं। दूसरे शब्दों में शिक्षण का प्रमुख तत्व शिक्षण तथा विद्यार्थियों का पारस्परिक संबंध अथवा अंतः प्रक्रिया है, जो विद्यार्थियों को उद्देश्यों की ओर प्रभावित करती है। देखिए दोस्तों, जो शिक्षण होता है, शिक्षण के अंतर्गत शिक्षक और विद्यार्थियों के बीच अंतः क्रिया होती है। अंतः क्रिया, अंतः प्रक्रिया का मतलब होता है इंटरेक्शन होता है, बातचीत होती है, जो कि करिकुलम के माध्यम से होती है। दूसरा है अनुदेशन। अनुदेशन का मतलब होता है निर्देशन। अनुदेशन के अंतर्गत शिक्षक और विद्यार्थियों के बीच पारस्परिक अंतः प्रक्रिया नहीं होती है, फिर भी इसके द्वारा विद्यार्थियों उद्देश्यों की ओर प्रभावित हो सकते हैं। शिक्षण और अनुदेशन का मुख्य अंतर यह है कि शिक्षण में तो अनुदेशन निहित होता है। देखिए दोस्तों, शिक्षण में तो अनुदेशन निहित होता है, परंतु अनुदेशन में शिक्षण निहित नहीं होता है। यही मुख्य अंतर है शिक्षण और अनुदेशन का, कि शिक्षण में अनुदेशन निहित होता है, परंतु अनुदेशन में शिक्षण निहित नहीं होता है। इसके अतिरिक्त शिक्षण द्वारा विद्यार्थियों के ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक तीनों पक्षों का विकास किया जा सकता है। जो शिक्षण होता है इसके द्वारा विद्यार्थियों के ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक तीनों पक्षों का विकास किया जाता है, जबकि अनुदेशन के द्वारा विद्यार्थियों में केवल ज्ञानात्मक पक्ष को ही विकसित किया जा सकता है। अतः कोई भी अनुदेशन शिक्षण का स्थान नहीं ले सकता। संक्षेप में अनुदेशन वह प्रक्रिया है जो विद्यार्थियों को केवल ज्ञानात्मक पक्ष के उद्देश्यों की ओर प्रभावित करती है। अगला पॉइंट देखिए, अधिगम अथवा सीखना। सीखने का तात्पर्य है क्रियाएं तथा अनुभव। शिक्षण और अनुदेशन दोनों ही सीखने को नाना प्रकार की क्रियाओं तथा अनुभवों के द्वारा प्रभावित करते हैं। अतः अधिगम द्वारा सीखने का अर्थ विद्यार्थियों के व्यवहार में क्रियाओं तथा अनुभवों द्वारा परिवर्तित करना है। देखिए दोस्तों, अधिगम का मतलब होता है सीखना या सिखाना। विद्यार्थियों या बालक के व्यवहार में जो परिवर्तन होता है उसे ही हम अधिगम कहते हैं।
अगला प्रश्न है आपके सामने, भाषा प्रयोगशाला की उपयोगिता बताइए। उत्तर है, यदि भाषा प्रयोगशाला तथा सामान्य कक्षा में समुचित समन्वय रहे तो भाषा प्रयोगशाला की उपयोगिता को नकारा नहीं जा सकता। यहाँ इस बात का ध्यान रखना आवश्यक है कि भाषा प्रयोगशाला अध्यापक का प्रतिस्थापन नहीं हो सकती, यह उसके अध्ययन कौशल में मात्र सहायक तथा पूरक का काम ही कर सकती है। देखिए दोस्तों, भाषा प्रयोगशाला में जो शिक्षक होता है, इसमें इससे क्या होता है, जो शिक्षक होता है उसके शिक्षण विधि में, उसके शिक्षण में भाषा प्रयोगशाला सिर्फ सहायता करती है, जबकि जो भाषा प्रयोगशाला होता है यह शिक्षक का पूर्णतः स्थान नहीं ले सकता, लेकिन यह शिक्षक की सहायता करती है भाषा प्रयोगशाला। आगे देखिए दोस्तों, एक सामान्य कक्ष के अपेक्षा भाषा प्रयोगशाला में विद्यार्थी अधिक सक्रियता तथा रुचि के साथ भाग लेते हैं। देखिए दोस्तों, भाषा प्रयोगशाला में विद्यार्थी अधिक सक्रियता के साथ भाग लेते हैं, रुचि लेते हैं, क्योंकि इसमें नाना प्रकार की टेप रिकॉर्डर, प्रोजेक्टर, अन्य शैक्षिक उपकरण रखे होते हैं, जिससे कि भाषा प्रयोगशाला के पाठ अधिक प्रभावकारी सिद्ध होते हैं, क्योंकि अधिक स्वाभाविक वातावरण में टेपित भाषा पाठ शिक्षार्थी के कान में बिना बाहरी शोरगुल के सीधे सुनाई पड़ते हैं। टेपित भाषा का मतलब होता है दोस्तों टेप रिकॉर्डर की भाषा विद्यार्थियों के कान में ईयरफोन के माध्यम से घुसता है, जो कि बाहर बाहर के शोरगुल उसे सुनाई नहीं देते हैं। विद्यार्थी अपनी आवाज़ को ईयरफोन के माध्यम से बिना बाहरी ध्वनि भाषा के सुन सकता है। भाषा प्रयोगशाला की उपयोगिता निम्नलिखित रूपों में देखी जा सकती है। पहला है, भाषा प्रयोगशाला के पाठ अपने में पूर्ण तथा स्व आश्रित होते हैं। दूसरा है, शिक्षक की भूमिका परोक्ष हो जाती है, अर्थात शिक्षक प्रत्यक्ष नहीं होता है। अतः शिक्षार्थी पर शिक्षक के भय, उसकी उदासीनता आदि का कोई मनोवैज्ञानिक कुप्रभाव नहीं पड़ता है। जब शिक्षक सामने से होकर नहीं पढ़ाएगा, वह केवल गाइडलाइन देगा, तो वह विद्यार्थी शिक्षक से डरेगा नहीं, मतलब कि शिक्षक का भय खत्म हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, तीसरा है, शिक्षण की प्रक्रिया मुख्यतः अभ्यासोन्मुख रहती है, जिसमें विद्यार्थी को भाषा व्यवहार के अभ्यास के लिए अधिक इच्छा अनुसार अवसर मिलता है। जब दोस्तों भाषा प्रयोगशाला में विद्यार्थी अधिक अभ्यास करेगा, अपनी बातों को अधिक सुनेगा, टीचर की बातों को सुनेगा, तो उसमें अस्पष्टता आती है, मतलब उच्चारण करने की क्षमता में अस्पष्ट वाक्य वह बोलता है। भाषार्जन भाषा अभ्यास के लिए उपयुक्त वातावरण निर्माण की अधिक संभावना है। भाषा प्रयोगशाला में लक्ष्य भाषा के जिन विभिन्न पक्षों, भाषा कौशलों का अध्ययन, अध्यापन, अभ्यास अधिक सरलता सहजता से किया जा सकता है। ये है ध्वनि भेद, यानी कि ध्वनियों में क्या अंतर हो रहा है। ध्वनि भेद, बोध, उच्चारण, अनुकरण, अभ्यास, पदबंध, उपवाक्य, श्रवण बंध, उच्चारण, अनुकरण, अभ्यास, मुक्त भाषण, श्रवण बोध तथा अनुकरण, श्रुतलेख सामग्री, श्रवण, विविध प्रकार की सामग्री, वर्ण, शब्द, पदबंध, उपवाक्य, वाक्य, अनुच्छेद, वार्तालाप आदि का वाचन, अर्थ तथा अन्य सामग्री का बोध आदि।
देखिए दोस्तों, छठवां है अन्य छात्रों के अध्ययन में बिना बाधा डालते हुए धीमी गति वाले शिक्षार्थी द्वारा स्वगति से अभ्यास करना संभव होता है भाषा प्रयोगशाला में। सातवां पॉइंट है शिक्षार्थी को बिना जानकारी में या उसे बिना बताए हुए उसके कुछ कार्य, अभ्यास आदि की जांच संभव है, जिससे कि शिक्षार्थी के मस्तिष्क पर समीक्षा के भूत का मनोवैज्ञानिक प्रभाव नहीं पड़ता है। देखिए दोस्तों, जब हम विद्यार्थी से उसकी समीक्षा करने के लिए प्रत्यक्ष रूप से बातचीत करते हैं तो विद्यार्थी सहम जाता है। जब हम उसे अप्रत्यक्ष रूप से उसका मूल्यांकन करते हैं तो विद्यार्थी बिना डरे हुए वह प्रश्नों का उत्तर देता है। आठवां पॉइंट है सामान्य कक्षा में प्रयुक्त सांचा अभ्यास की यांत्रिक प्रक्रिया से शिक्षक मुक्ति पा जाता है। नौवां पॉइंट है अन्य शिक्षार्थी का समय नष्ट न करते हुए उसके अध्यापन में कोई बाधा पहुंचाए बिना प्रत्येक अध्येता पर व्यक्तिगत ध्यान देने की सुविधा होने के कारण शिक्षक, मॉनिटर, अध्येता शिक्षार्थी की अशुद्धियों को वह वहीं का वहीं सुधार सकता है। दसवां पॉइंट है कक्षा को कई समूहों, स्तरों दो तीन चार में बिना अध्यापक मॉनिटर की संख्या बढ़ाए बांटना तथा अध्ययन अध्यापन कार्य चालू रखना संभव है। अगला प्रश्न है आपके सामने, भाषा प्रयोगशाला के प्रकारों का वर्णन कीजिए। उत्तर है भाषा प्रयोगशाला के प्रकार विविध आधारों के अनुसार विविध रूपों में देखे जा सकते हैं। टेपित सामग्री को शिक्षार्थी के कानों तक पहुंचाने की तकनीकी के आधार पर भाषा प्रयोगशाला के मुख्य दो प्रकार हैं, प्रयुक्त भाषा प्रयोगशाला, दूसरा है तार रहित भाषा प्रयोगशाला। भाषा प्रयोगशाला में उपलब्ध विभिन्न उपकरणों के आधार पर भाषा प्रयोगशालाओं को दो वर्गों में बांटा जा सकता है। पहला है श्रव्य भाषा प्रयोगशाला, दूसरा है दृश्य भाषा प्रयोगशाला। देखिए दोस्तों, श्रवण तथा उच्चारण की निष्क्रियता तथा सक्रियता के आधार पर भाषा प्रयोगशाला के दो वर्गों में बांटा जाता है, यानी कि सुनने और देखने, श्रवण श्रवण उच्चारण की निष्क्रियता यानी कि सुनने में निष्क्रिय होने पर अर्थात सक्रियता के आधार पर भाषा प्रयोगशाला को दो वर्गों में बांटा गया है। पहला है केंद्र संचालित भाषा प्रयोगशाला, दूसरा है व्यक्ति संचालित भाषा प्रयोगशाला, तीसरा है उभय संचालित भाषा प्रयोगशाला। अगला प्रश्न है शैक्षिक तकनीकी की प्रमुख विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। देखिए दोस्तों, उत्तर है शैक्षिक तकनीकी की विशेषताएं क्या है। पहला है शैक्षिक तकनीकी का उद्देश्य शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का विकास करना है। दूसरा पॉइंट है यह शिक्षा विज्ञान तथा शिक्षण कला की देन है शैक्षिक तकनीकी। तीसरा पॉइंट है इसे शैक्षिक साधनों रेडियो, दूरदर्शन, टेप रिकॉर्डर के साथ नहीं मिलाया जा सकता, यह तो एक अभिगमन है, मतलब एक शैक्षिक साधन है। चौथा पॉइंट है यह शिक्षा पर विज्ञान तथा तकनीकी के प्रभाव का अध्ययन करती है। पांचवा पॉइंट है इसका आधार क्रमबद्ध एवं संगठित ज्ञान अर्थात विज्ञान है। छठवां पॉइंट है यह शिक्षा शास्त्र का ही एक अंग है शैक्षिक तकनीकी। सातवां पॉइंट है यह मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, इंजीनियरिंग तथा भौतिक विज्ञान से मदद लेता है। आठवां पॉइंट है इसमें विज्ञान के व्यवहारिक पक्ष पर बल दिया जाता है।
अगला प्रश्न दोस्तों, शैक्षिक तकनीकी के प्रमुख कार्य बताइए। उत्तर है, शैक्षिक तकनीकी के कार्य शिक्षा के क्षेत्र में शैक्षिक तकनीकी महत्वपूर्ण कार्यों का संपादन करती है। इन कार्यों का विवेचन निम्न प्रकार से किया जा सकता है। पहला है शिक्षण को प्रभावयुक्त बनाना। शैक्षिक तकनीकी द्वारा शिक्षण के सिद्धांतों, प्रविधियों तथा युक्तियों को नए नए ढंग से निर्धारित किया गया है, जिससे शिक्षण अधिक प्रभावी हो गया है। दूसरा पॉइंट है शिक्षण की प्रक्रिया को उद्देश्यपूर्ण बनाना। शिक्षण तकनीकी का आधार पर शिक्षण एवं अधिगम के क्षेत्रों में मनोवैज्ञानिक साधनों का प्रयोग किया जाने लगा है, जिसके सफलता पूर्वक प्राप्ति की जा सकती है शिक्षण लक्ष्यों की। तीसरा पॉइंट है प्रभावशाली अध्यापकों का निर्माण। शैक्षिक तकनीकी का एक अंग व्यवहार का विश्लेषण तथा मूल्यांकन किया जाता है तथा शिक्षक के व्यवहार के विकास की प्रविधियां, माइक्रो टीचिंग, सिमुलेटेड शिक्षण आदि का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, शैक्षिक तकनीकी के प्रमुख उद्देश्य बताइए। उत्तर है शैक्षिक उद्देश्यों का निर्धारण। शैक्षिक तकनीकी का प्रमुख उद्देश्य शैक्षिक उद्देश्यों का निर्धारित करना है। ये उद्देश्य राष्ट्र की आवश्यकता, भौगोलिक परिस्थितियों को ध्यान में रखकर बनाए जाते हैं। शिक्षण तथा परीक्षण की सुविधा के लिए उन उद्देश्यों को लिपिबद्ध कर लिया जाता है। देखिए दोस्तों, जो शैक्षिक तकनीकी का मुख्य उद्देश्य होता है वह होता है राष्ट्र की क्या आवश्यकता है, राष्ट्र की भौगोलिक परिस्थिति यानी कि वातावरण, देश, स्थान, काल, परिस्थिति के अनुसार शिक्षक का उद्देश्य निर्धारित किया जाता है, शिक्षा का उद्देश्य का निर्धारण किया जाता है। दूसरा पॉइंट है छात्र गुण विश्लेषण। शैक्षिक तकनीकी का दूसरा उद्देश्य छात्रों के गुण, उनकी योग्यताओं, क्षमता, उपलब्धियों का विश्लेषण करना है। जब तक छात्रों की स्थिति का अध्ययन नहीं किया जाता तब तक शिक्षण व्यवस्था का निर्धारण नहीं किया जा सकता है और यह भी नहीं जाना जा सकता कि उद्देश्यों की प्रगति किस हद तक हो सकती है। देखिए दोस्तों, शैक्षिक तकनीकी का मुख्य उद्देश्य होता है कि पहले छात्रों के गुणों के बारे में जाने, उसकी योग्यता, क्षमता, रुचि क्या है। तीसरा पॉइंट है विषय वस्तु व्यवस्था। उद्देश्यों के निर्धारण तथा छात्रों की स्थिति की जानकारी के बाद शैक्षिक तकनीकी का उद्देश्य विषय वस्तु की व्यवस्था करना है। विषय वस्तु की कैसी हम व्यवस्था करें, प्रस्तुतिकरण कैसे करें सुगमता के लिए, प्रस्तुतिकरण की सुगमता के लिए, परीक्षा की रचना के लिए पाठ्य वस्तु या विषय वस्तु की व्यवस्था आवश्यक होती है। चौथा पॉइंट है विषय वस्तु का प्रस्तुतिकरण। विषय वस्तु की व्यवस्था की जाने के बाद शिक्षण तकनीकी का उद्देश्य उस विषय वस्तु को उचित ढंग से प्रस्तुत करना है, यानी कि जो विषय वस्तु होगी उसको समुचित ढंग से रुचिकर प्रस्तुत करना है। इस प्रस्तुतिकरण के लिए अनेक विधियों प्रविधियों का आश्रय लिया जाता है जिससे निश्चित उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सके। अगला प्रश्न है कठोर उपागम की विशेषताएं बताइए। उत्तर है कठोर उपागम। शैक्षिक तकनीकी का पहला प्रकार कठोर उपागम या दृश्य श्रव्य सामग्री है। इसका आविर्भाव भौतिक विज्ञान तथा अभियंत्रण तकनीकी से हुआ है। शिक्षण में इंजीनियरिंग की मशीनों के प्रयोग को ही कठोर उपागम कहा जाता है। देखिए दोस्तों, जब हम शिक्षण में इंजीनियरिंग की मशीन का प्रयोग करते हैं, हार्डवेयर का उपयोग करते हैं, हार्डवेयर तकनीकी का उपयोग करते हैं, जिसे हम छू सकते हैं, स्पर्श कर सकते हैं, उसे हम हार्डवेयर कहते हैं। सॉफ्टवेयर उसे कहते हैं जिसे हम स्क्रीन पर प्रदर्शित करते हैं, स्क्रीन पर देख सकते हैं, एप्लीकेशन को हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। इन मशीनों का प्रयोग शिक्षण व सीखने को ही कठोर उपागम कहा जाता है, जिसमें शिक्षण के उद्देश्यों को प्राप्ति की जा सके। शिक्षण मशीन, टीचिंग मशीन इसका सबसे प्रमुख अंग है। इसके अतिरिक्त टेप रिकॉर्डर, ग्रामोफोन, चलचित्र, टेलीविज़न, कंप्यूटर, विद्युत संचालित अन्य उपकरण, भाषा प्रयोगशाला का आविष्कार तथा निर्माण शिक्षण के लिए किया जाता है। देखिए दोस्तों, जो ये टेप रिकॉर्डर, ग्रामोफोन, चलचित्र, टेलीविज़न, कंप्यूटर, ये सभी क्या है? कठोर उपागम है, हार्डवेयर उपागम है। इस प्रकार शिक्षण की प्रक्रिया में मशीनों के प्रयोग से शिक्षा की प्रक्रिया का यंत्रीकरण हुआ है। इसे ही कठोर उपागम या हार्डवेयर अप्रोच कहा जाता है। शिक्षा को रोचक तथा सरलता के साथ बोधगम्य बनाने के लिए इस उपागम की महत्वपूर्ण भूमिका प्रस्तुत की है। अगला प्रश्न है, कोमल उपागम की विशेषताएं बताइए। उत्तर है कोमल उपागम। इस उपागम में शिक्षण प्रक्रिया में मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का उपयोग किया जाता है। इन मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का प्रयोग बालक में अपेक्षित परिवर्तन लाने के लिए किया जाता है। आर्थर मेल्टन उन्नीस सौ उनसठ ने कहा है कि शैक्षिक तकनीकी अधिगम के मनोविज्ञान पर आधारित है। यह अनुभव प्रदान करके वांछित व्यवहार परिवर्तन की प्रक्रिया को आरंभ करती है। इस तकनीकी का संबंध शिक्षण के सिद्धांतों, उद्देश्यों के व्यवहारिक रूप, शिक्षण प्रविधियों तथा मूल्यांकन आदि से होता है। इस प्रकार तकनीकी में निवेश, इनपुट, प्रक्रिया प्रोसेस तथा निर्गत आउटपुट तीनों पक्षों के विकास पर बल दिया जाता है। देखिए दोस्तों, जो कोमल उपागम होता है इसमें जितनी भी शिक्षण तकनीकी होती है, जो शिक्षक होता है जिस शिक्षण विधि का प्रयोग करता है, इसे भी हम कोमल उपागम कहते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, अनुदेशनात्मक तकनीकी का स्वरूप बताइए। उत्तर है अनुदेशनात्मक तकनीकी में मुख्य रूप से दो बातों पर बल दिया जाता है। पहला है कक्षागत अंतःक्रिया विश्लेषण, दूसरा है अभिक्रमित अधिगम। देखिए दोस्तों, कक्षागत अंतःक्रिया विश्लेषण में कक्षा में छात्र तथा अध्यापक के पारस्परिक व्यवहार का विश्लेषण किया जाता है। इसमें शिक्षक व्यवहार, छात्र व्यवहार, शिक्षक तथा छात्र व्यवहार, इन तीनों दृष्टियों से कक्षागत अंतःक्रिया विश्लेषण का अध्ययन किया जाता है। देखिए दोस्तों, जो कक्षागत अंतःक्रिया विश्लेषण होता है इसमें कक्षा के अंतर्गत कक्षा में शिक्षक का क्या व्यवहार है, छात्र का क्या व्यवहार है, शिक्षक व छात्र के बीच कैसी अंतःक्रिया होती है, इसका अध्ययन कक्षागत अंतःक्रिया विश्लेषण में किया जाता है। देखिए दोस्तों, आगे है बी एफ स्किनर व उसके साथियों द्वारा प्रतिपादित अभिक्रमित अधिगम द्वारा छात्रों के व्यवहार में संशोधन किया जाता है। यह अधिगम इस बात पर बल देता है कि शिक्षक समुदाय शैक्षिक उद्देश्यों पर पुनः विचार कर शिक्षण में सुधार करे। अनुदेशनात्मक तकनीकी में प्रयुक्त किए जाने वाले उपर्युक्त दो तरीकों के अलावा अन्य तरीकों को भी अपनाया जाता है जो निम्नलिखित हैं। देखिए दोस्तों, है श्रृंखला अभिक्रमित अनुदेशन, दूसरा है शाखी अभिक्रमित अनुदेशन, तीसरा है मैथमेटिकल अभिक्रमित अनुदेशन, चौथा है कंप्यूटर द्वारा अनुदेशन। अनुदेशन का मतलब होता है दोस्तों निर्देशन देना, अभिक्रमित का मतलब होता है किसी भी समस्या को छोटे-छोटे भागों में विभाजित करके उस समस्या का समाधान करना। तो दोस्तों यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।